हलो रिवन, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स के यूटूब एज़ूगेसनल चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डेटेल में स्टेडी करेंगे कैलसे में विटामिन दी थी के टैबलेट्स के बारे में तो हम सिखेंगे उसके बेजिक यूज के बारे में साथ ही जानेंगे कि उसके अलग-अलग कौन से टॉप ब्रांड और पॉपिलर ब्रांड्स के अंदर ये टैबलेट अविलिबल है और उसका डोस वगेरा क्या होता है, साइड इफेक्स वगेरा क्या होते है और warning and precautions के बारे में भी हम जानेंगे ये वीडियो लेक्चर के अंदर detail में तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRox Thank you for being 2 lakh family of PharmaRox अपडेटेट रही है PharmaRox के साथ, access कर ये study material, test series and video lecture PharmaRox के आप उपर तो अगर आपके पास android phone है तो android app download कर सकते है iPhone user है तो app store पर से भी download कर सकते है box के अंदर मिल जाएगी तो सबसे पहले समझे, calcium and vitamin D3 के tablets के बारे में जो main basic concept आपका clear करें तो ये tablet का जो combination है कि जिसके अंदर calcium भी है और vitamin D3 भी है तो ये हमें vitamin provide करता है और साथो साथ mineral supplements जो है वो provide करता है हमारी body को कि यहापे आप उसका container देखिए तो उसके composition के अंदर आपको देखने को मिलेगा ये calcium और साथी है उसके अंदर vitamin D3 तो calcium जो है वो उसके अंदर 500 mg के strength के अंदर available होता है और vitamin D3 की जिसको chemically call calciferol जो हो कहा जाता है जिसके 250 international units जो है वो उसके अंदर present है तो ये होगा है ये टेबलेट का composition और this medicine combination in tablet do this form is used for the treatment of vitamin D and calcium deficiency ये खास समझ लीजिए कि ये टेबलेट को use क्यों किया जाता है तो vitamin D and calcium की जो deficiency है उसको पूरी करने के लिए कि अगर समझे कि आपके body के अंदर vitamin D की कमी है calcium की कमी है तो उसको पूरा करने के लिए ये टेबलेट combination जो है वो prescribe किया जाता है तो यहाँ पे आप जानते हैं उसके हम अलग-अलग brands कि ये सभी brands के अंदर आप देखो तो calcium and vitamin D3 है और सभी का जो composition है वो भी सेम रहता है तो Cipkel 500 mg tablet की जो Cipla का ये product है कि आप यहाँ पे देख सकते है Cipkel 500 mg tablet for mineral and nutritional supplement की जिसके अंदर vitamin B भी है और minerals भी है फिर दूसरा उसका brand देखे तो Celkel 500 mg tablet की ये देख सकते हैं Celkel की जिसके manufacturer आप देख सकते है Torrent Pharmaceuticals जो है उसको manufacture करते की जो Celkel है जिसके अंदर भी calcium and vitamin D3 है फिर Deli Cal 500 tablet की ये वाला आप देख सकते हैं उसके बाद दूसरा famous brand देखो तो Calcine D करके है कि जिसके अंदर भी calcium and colcalciferol है कि vitamin D3 and calcium है फिर Osopan D tablet आते है Zemkel D3 and Oceivite 500 mg tablet तो ये सभी brand के अंदर calcium and vitamin D3 जो है वो main composition रहता है अब जानते हैं कि हमारी body को calcium की जरूरत क्यों होती है तो calcium is a necessary mineral for maintaining structure and function कि जो हमारे body का जो structure है और body की जो अलग-अलग function है तो उसके लिए ये जो calcium mineral है उसकी जरूरत काफी रहती है जैसे की nerve transmission कि जो neurons का जो transmission होता है उसके लिए काफी जरूरी है फिर hormone के secretions के लिए भी calcium का होना जरूरी है body के अंदर muscles का जो contraction होता है उसके लिए भी जरूरी है vascular functions के लिए जरूरी है and healthiness of bonds and joint कि हमारे जो bonds है फिर उसके जो joints वगएरा है उनके healthiness के लिए भी calcium की हमारी body के अंदर जरूरत होती है तो अलग-अलग dietary supplements में से तो हमें ये calcium मिल जाता है बड़ समझो की आपके खाने के अंदर calcium जो है वो proper पूरी मातरा में नहीं है और उसके करण आपकी body के अंदर समझो की calcium की कमी हुई है तो उस वक्त ये vitamin D3 and calcium के जो tablet है वो आपको prescribe किये जाते है फिर vitamin D3 की हम जाने के D3 की जरूरत क्यों है तो D3 जिसका मतलब है कॉल कॉल सिफेरोल की जो हमारी skin बनाती है कि जब वो sunlight के अंदर expose होती है बट जो daily requirement समझो की पूरी नहीं होती जो vitamin D3 की हमारी body को जरूरत है तो वो आपको बाहर से as a supplement लेने होते है कि ये जो tablets वगेरा जो आप लेते तो उससे आपके vitamin D3 की जो कमी है वो पूरी हो जाती है तो D3 की हम जरूरत समझे तो बहुत सारे उसके health benefits है जैसे कि हमारे bonds and muscles की जो strength होती है मजबूती होती है उसके लिए जरूरी है विकॉस जो हमारी body का जो structure के लिए जरूरी है bonds तो bonds अच्छे से मजबूत होना जरूरी है उसी तरह से जो muscles होते है वो भी proper उनके अंदर भी proper मजबूती होना जरूरी है तो ये दोनों के लिए vitamin D3 का proper amount के अंदर जोना जरूरी है हमारी body के अंदर और उसकी समझो की कमी है तो bonds and muscles related problem होते है body के अंदर फिर vitamin D3 जो है वो boost करता है immunity को increase करता है mood को आपका mood भी बनाए रखता है immunity खास इसलिए बहुत सारे लोग जो है वो immunity booster के तोर पे भी सिर्फ vitamin D3 के supplement भी use करते है फिर aid in weight loss weight loss में help करता है and improve the heart function कि जो heart है हमारा जो रदय है उसके जो अलग-अलग function से उसके अंदर भी ये D3 help करता है and vitamin D deficiency में cause fracture, muscle pain and weakness तो कई बार क्या होता है कि जो fracture सवगेरा हो जाते है body के अंदर तो उसका reason समझे कि bond आपके काफी weak हो चुके है तो उसके करण automatically कई बार थोड़ा सा भी pressure आने पर bond जो है वो fracture हो जाते है फिर regularly आपके body के अंदर जो muscle से वो pain करते है and आपको weakness जैसा feel होता है body के अंदर तो उसका reason कई बार ये होता है कि आपके body के अंदर vitamin D3 की कमी है, vitamin D3 की deficiency है, तो उसको पुरा करने के लिए आप जो है वो ये tablet जो है वो use करते है, तो अब जान लेते है ये tablet के basic use की ये जो combination है, उसका basic use का है, तो सबसे पहले तो जो हमारा main concept है कि vitamin D and calcium की जो deficiency है उसको पूरा करने के लिए ये tablets जो है वो prescribe किये जाते हैं patients को फिर जो osteoporosis जो है उसके इलाज में patients को ये tablet दिये जाते हैं osteoporosis मतलब कि bond जो है वो आपके काफी porous हो जाते हैं कि ये वाले bond है, वो normal bond है उसके compare में ये नीचे वाला जो आप bond देखो तो काफी porous मतलब कि जो उसके अंदर छिद्रा जो होते हैं वो काफी देखने को मिलते है, pores काफी देखने को मिलते है bond की जो density होती है वो कम हो जाती है, बॉन काफी वीक हो जाते है आपके और ज्यादा वीक होने पर आगे जाके उनका fracture भी हो सकता है तो उसके इलाज में ये tablet यूज किया जाते है, फिर बॉन related जितने भी अलग-अलग disorder से कि बॉन्स आपके वीक हो चुके है बॉन की मजबूती कम हो चुकी है तो ऐसे सभी cases के अंदर ये tablet patients को दिया जाता है फिर vitamin D and calcium के supplement के तौर पे हम उसको यूज करते है और pregnancy के दौरान calcium and D3 की deficiency ना हो इसके लिए pregnancy and lactating mothers भी उसको यूज करती है फिर बात करें तो support in a treatment of acidity, stomach ulcer, heartburn-like condition कि अगर आपको acidity का problem है stomach ulcer का problem है और heartburn related problem है तो उसके medicines के साथ ये tablets भी आप use कर सकते कि जो support करेंगे आपको उनके इलाज के अंदर फिर 7 नंबर का उसका use देखे to remove the excessive phosphate from the blood in patient undergoing kidney dialysis, मतलब कि जो dialysis करवाते हैं कि जो kidney related problem है समझो कि आपको, तो kidney dialysis के जो patients होते हैं उनके body में से उनके blood में से excessive phosphate को remove करवाने के लिए कई बार ये tablet जो है medical super reasons के अंदर जो है वो patients को दिये जाते हैं for healthy and strong bond and joint कि आपके bond काफी healthy रहे strong रहे bonds के साथ जो joints है वो भी proper healthy रहना जरूरी है तो उनके लिए भी ये tablet आप खा सकते है bond strong and prevent the osteoporosis कि osteoporosis को prevent करवाने के लिए भी ये tablet आप use कर सकते हैं अगर आपको ये सा पता चला कि आपके bonds जो है वो weak हो रहे है तो तुरंत ये tablet के जो supplement से वो start किये जाते है to treat the condition of weak bond कि आपके bonds weak है कि ये देखो ये वाले diagram के अंदर तो bonds जो है वो ये मजबूत bonds है बट जैसे ही bond weak हो जाते है तो सबसे पहला उसका असर पड़ता है ये spinal cord के उपर तो ये जो है वो इस तरह से band हो सकता है broken हो सकता है तो जो weak bond होते है उसके treatment के अंदर उसके इलाज में ये tablet जो है वो काफी असरदार साभित होते है to provide the daily requirement and need of calcium and vitamin D3 to the body की हमारी body को जो daily requirement होता है कि कई बार हमारे खाने के अंदर ये सभी nutrients proper नहीं होते तो उसके करन हमारी body के अंदर उनकी deficiency हो जाती है कमी हो जाती है तो उसको पूरा करने के लिए ये tablet जो है वो आप खा सकते है and इस तरह से हम देखे तो बहुत सारे उसके uses है ये medicines के कि बहुत सारे उसके health benefits भी है और साथजाद use अब जानते है कि pregnancy के दोरान ये tablets क्यों prescribe किया जाते है और उसके benefits क्या है कि अगर आप उसको pregnancy के दोरान use करते है तो सबसे पहले तो ये जो second trimester जब start होता है second trimester मतलब कि जब आपका 12 week का जो pregnancy period है वो खतम हो जाता है कि जिसको हम कहते है first trimester और first trimester complete होने के बाद जो second trimester सुरू होता है तब इसे ये tablet जो है वो prescribe किया जाते है pregnancy के दोरान तो it help in born formation and development of the baby from second trimester कि जो second trimester से अब जो organ development होता है baby के अंदर तो उसके अंदर specially जो born formation और उनका अच्छे से development हो उसके लिए ये tablet जो है वो दिये जाते हैं फिर उसका dose की हम बात करें तो डेल्ली one tablet is taken by pregnant woman तो जो pregnancy के दोरान डेल्ली एक tablet जो हो ली जाती है and help in maintenance of strong born in mother as well as in developing baby के pregnant women के लिए भी काफी helpful है और साथो साथ जो baby develop हो रहा है उसके लिए भी ये काफी helpful साबित होते हैं अब जान लेते हैं उसके डेल्ली dose के बारे में तो डेल्ली one tablet के दिन में एक ही tablet लेना enough रहता है ज्यादा tablet लेने से sad effects हो सकती है और उसका prescription इस तरह से रहेगा 001 उसका रात को एक tablet जो है वा आप खा सकते है डेल्ली एक ही tablet लेनी है और वो भी आप रात को खा सकते हैं सोते समय तो यह होगा उसका डेल्ली डोस और कुस तरह से यूज करनी है फिर समझना जरूरी उसके side effect कि अगर कोई समझो कि overdose में यूज करता है if using overdose side effects will occurs कि normal dose में आप यूज करते है proper आपके doctor के सलाह के अनुसार तो problem नहीं है बड़ समझो कि उसका overdose होता है तो कौन से side effects होते है वो हम जानते है तो सबसे पहले जो side effect है वो है constipation कि ज्यादा calcium and vitamin D.K. ट्रेवलेट्स खाने से constipation का problem हो सकता है आपको vomiting हो सकती है नौज्या हो सकता है loss of habitat मतलब कि आपके book जो है वो कम हो सकती है फिर feeling thrusting मतलब कि प्यास लगेगी बार-बार आपको ऐसा feel होता है stomach pain हो सकता है frequent urination कि बार-बार आपको urine करने जाना पड़े muscles आपके weak हो सकते है because limit में जरूरी है calcium muscles के लिए जरूरी है बड़ वो भी limit में अगर वो limit हम cross करते है काफी excessive use कर लेते है तो muscles strong होने के बज़ाए muscles आपके हो जाएंगे weak क्योंकि जितना ज़्यादा contraction जितना calcium ज़्यादा होगा muscles के अंदर contraction ज़्यादा contraction ज़्यादा होगा रोगा ज़्यादा contractions अगेरा होने से वो muscles जो है वो आगे जाके हो जाते है काफी weak तो excessive use ना करें ये tablet को कभी भी फिर high level of calcium in urine कई बार क्या होता है कि ये tablet आप overdose में यूज़ कर लेते है तो आपके urine के अंदर calcium का level जो है काफी increase हो जाता है allergic reactions body पर होते है जैसे कि eating होना कि जिसको आपके देख खुजली होना wheezing जिसा हो सकता है आपको rashes हो सकते है swelling हो सकती है tongue मतलब की आपका जो jeep का जो portion है वहापे swelling मतलब की sujan देखने को मिल सकती है and throat के अंदर भी sujan देखने को मिलेगी कि अगर आप उसको overdose के अंदर यूज करते है फिर बात करें उसके warnings कि कौन से conditions में उसको याज ना करें तो सबसे पहले तो समझें कि आपको allergy है आपको allergy है calcium carbonate की कि जिसका main ingredient है या फिर vitamin D3 या फिर किसी भी ingredient के आपको allergy है तो भी उसको यूज नहीं करना है higher than normal level of calcium in your blood कि आपके blood के अंदर calcium ज़्यादा है तो भी ये tablet को use ना करें फिर patient with kidney failure कि kidney failure के जो patient होते है उसको उनको भी ये tablets जो हम नहीं देते if you have a high level of cholesterol in body कि आपके body के अंदर समझो कि cholesterol ज़्यादा है तो भी ये tablet को use ना करें फिर never take thyroid medicine and calcium and vitamin D3 it may cause the drug-drug interactions with each other कई बार क्या होता कि हमारे पास proper knowledge ना हो और thyroid के medicines भी आपको चल रही है और ये tablet भी आप खा रहे है तो उसके करण serious drug-drug interaction हो सकती है और उससे side effects जो है वो और ज़्यादा बढ़ सकते हैं तो कभी भी thyroid के medicines and calcium and vitamin D3 के tablet जो है वो एक साथ यूज ना करें कि अगर समझे कि calcium and D3 की जरूरत है तो उतने समय तक आप thyroid के medicine जो है वो skip कर सकते हैं डॉक्टर के सलाहनुसार और जैसे ही calcium and D3 का course complete होता है तो फिर से आप thyroid के medicine जो है वो start कर सकते हैं दोनों को साथ में लेना जो है वो serious side effects कर सकता है तो ये खास द्यान में रखना है vitamin D3 and calcium की tablets को जब आप use करें तो ये था special information about the vitamin D3 and calcium tablet thank you for watching join कर सकते हैं whatsapp group access कर सकते हैं study material को test series and video lecture pharma rocks के आप उपर तो अगर आपके पास android phone है तो android आप डाउनोड कर सकते हैं iphone user है तो app store पर से डाउनोड करें और access करें video lecture test series and study material pharma rocks के आप उपर so good luck and all the best